दोस्तो बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं हमारे पास total कम से कम हर दिन के 200-300 कमेंट आते हैं कि सर हमारे smartphone में इस तरह का lock लग जाता है तो उसे हम अपने handset को घर बैठे किस तरह से unlock करेंगे दोस्तो सबसे जो बड़ा major problem है वो है कि हमारी जो audience है वो ज्यादा तर metro cities में नहीं रहती है वो rural मतलब जो area होता है वहां से बिलॉंग करती है और बहुत सारे देशों से मतलब हमारे पास कमेंट आते हैं तो दोस्तो आज का ये जो वीडियो होने वाला ये पूरी तरह से mobile unlocking के उपर होगा जहां पर आप ये जानेंगे कि दी आपका smartphone में pin, pattern, password चाहिए वो कोई भी android आ smartphone हो realme, oppo, vivo, oneplus, samsung, redmi, sawme तो आप उसमें लगे हुए pin, pattern, password को बड़े अराम से unlock कर सकते हैं वो भी घर बैठे बिना कहीं गय हुए और अपने पैसों को बचा सकते क्योंकि आप जानते हैं कि सर्विस सेंटर वाले आपसे कम से कम 300 रुपैसर ले करके आपसे 1000 रुपै तक वो चार्ज कर देते हैं लेकिन एक बात जो मैं आपको बताना चाहूंगा आपका जो डेटा है वो lost हो जाता क्योंकि कि हम आपने तेडा साल के हमने सर्विस सेंटर के अपके साथ शेर करोंगा दो विंचों उन्लॉपैसर लोग करेंगे गरणे कमप्यूटब और विना एज डिटा लॉस्ट तो दुस्तों इस वीड्या के पोड़ा आं तक बनेरहा हैं आपको बताने जा रहे हैं तो चलेए लेके चलते हैं आपको अपने मोबाइल को अनलॉक करेंगे तो जैसे कि फ्रेंट्स आप यहां पर देख रहे हैं मेरे हाथ में जोगा स्मार्टफून है यह आपको अभी ठीक लग रहा है कि जब मैं इसे अनलॉक करने के लिए उपा की अभी डेटा लॉस्ट नहीं होने वाला है इसलिए आप इस वीडियो को पूरा देखिए तभी आप इसमें बताएगे मैथेड को स्टेप्स को देख के सीख सकते हैं और यहां पर दोस्तों आपको कौन सा स्टेप लेना पहले मैं आपको यह बताऊंगा कि आपको क्या क्या ग्लति कॅधं करें मैं नौलेज वाली बात बताने वाले हैं इसका नाम लए अपको क्लिक नाम है और जब करते हैं दोस्तों आपके सामने एक निया पेचे महरेमें emergency calls only अभी यहाँ पे हमें करना क्या है हमें यहाँ पे इस्तेमाल करना है offline mode का code और वो code है यहाँ पे दोस्तो star hedge 56411 और सॉरी 115699 and hedge दोस्तो यह जो code है यह offline code और इस number पे आपको यहाँ पे 3 times call करना जैसी आप यहाँ call करेंगे OK का message आपको इसे OK पे क्लिक कर देना है और इसी आपको यहाँ पे सिर्फ 3 बार करना है इसके बाद आपका smartphone offline mode में चला जाएगा अब आपको friends यहाँ पे करना क्या है आपको यहाँ पे इस code को हटा देना है और अब हमें यहाँ पे नीचे की तरफ जाना है जहाँ पे हमें उपर में notification panel मिलता है और यहाँ पे आपके smartphone को airplane mode में हमें डाल देना है हमने अल्रेडी इसे डाला हुआ तलगे फिर भी हम आपके सामने इसे डाल देंगे और इसके बाद हमारा जो main काम है अब यहाँ से start होने वाला है अब हम यहाँ पे इस्तिमाल करेंगे master unlocking mode जी हाँ इसमें service center में क्या करते हैं कि इसमें हमें जो आप यहाँ पे code देख रहे है start hedge 899 और यहाँ पे हम click करेंगे hedge को आप देश सकते दोस्तों यहाँ पे हमारा engineer mode activate हो गया है जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे है और इसी के help से service center वाले जितने भी आपके software के regarding problem है वो यहीं से उसे ठीक करते हैं और आपसे अच्छा खासा पैसा भी ले लेते हैं लेकिन दोस्तों आपको मैं ऐसा करने नहीं दूँगा आपको मैं पैसे खर्च करने नहीं दूँगा आप घर बैटे अपने smartphone को repair कर सकते हो अभी friends हमें unlock करने के लिए अगला step क्या लेना है नमबर 4 पे आपको एक option देखने को मिल रहा है manual test उसी के नीचे में एक option है software version आपको इसे यहाँ पे click करना है इसके बाद आपको यहाँ पे चले आना है android version पे और इसे आपको click करना है लेकिन एक बाद नहीं आपको इसे दो-तीन बार करना है मैंने इसे तीन बार कर दिया अब आपको दोस्तों यहाँ से इसे back हो जाना है और इसके बाद जो number 4 पे option है यहां आपको चले आना है और यहां पर जोस्तों मैं आपको बता दूँ यहां पर जब आप आएंगे तो इसके बाद आपको जो number 2 पर option है जिसका नाम है device dubbing यहां पर आने के बाद आपको सबसे पहले जो उपर में आप देख रहे हैं check a small board match main board आपको इसे क्लिक करना है और ज यहां से अब हम इसे back करेंगे और जो दूसरा step है वो यहां पर आप देख रहे हैं जिसका नाम है sensor self-taste and calibration आपको इसे यहां पर क्लिक करना है और जैसी आप यहां पर क्लिक करेंगे आपको दो option देख लिए मुलेगा होसे तो आपके smartphone में यहां 4-5 दिखें उससे कोई लगे कि आपका smartphone on working condition पर है इसे back करेंगे और यहां पर जो उपर में एक और option जिसका नाम है charge test इसे आपको क्लिक करना है और यहां पर जो उपर में आ रहा है generic charge आपको इसे click करना है और यहां पर हम दोस्तों थ्वादर के लिए आपको यहां पर दिखा रहे हैं यह आपका एक option देखने को मिल रहा है जिसका नाम है gyroscope आपको इसे click करना है और यहां पर जो दूसरा option दिख़रा है gyroscope self test इसे आपको click करना है और यहां पर जोस्तों आपको फिर से pass का एक message मिलेगा अब आपको यहां पर जो pass जब यह आज आगे दिए आपको fail आ रहा है तो इसका आपका जो hand set है वो outdated है तो आप हमें चैनल को subscribe करते हो comment कीजिए और बताइए कि आपके जो यहां पर fail आ रहा है उसमें यहां पर जो normal का message 81 वो आपका यहां पर क्या दिखा रहे है दिए आपका यहां पर 81 के लावा कोई और होगा तो आप हमें comment में बताइए कि आपका क्या जाना है next वाले option पर जो आप यहां पर देख रहे है main board आपको देखने को मिलेगा अधर वाले option पर जिसका नाम है database version और यहां पर आपको सिर्फ seven time क्लिक करना है one two three four five six seven और इसके बाद आपको ऊपर में जो आप देख रहे है read write important log test इससे आपको क्लिक करना है और यहां पर आपको एक confirm का message आपको देगा इससे आपको okay कर देना है और इसके बाद दोस्तों आपको कुछ नहीं करना बस देख रहे हैं यहां पर wrong password का option आला था है यानिकि आपको वो जो wrong password है वो यहां पर reset हो चुका है दोस्तों और यहां पर बस मैं आपको दिखाना चाहूंगा number three पर जो option है किया status इसे क्लिक करके और यहां पर आप देख सकते आपको जितने भी की है वो सारे यहां पर pass हो चुके हैं Google का जो की है वो भी यहां पर pass it means आपके pin, pattern, password, fingerprint और face lock यहां पर reset हो चुके हैं और उसे cross check करेंगे जब हम इसे यहां पर home screen पर जाएंगे इसे click बीच अले screen को जो home screen है इसे हम यहां पर click करेंगे और दोस्तों आप देख सकते हैं आपका smartphone है यह successfully unlock हो चुका है यही आपका smartphone अभी भी unlock नहीं हुआ चैनल को subscribe करिए comment किजिए और यही दोस्तों आप चाहते हैं कि हमारे team के द्वारा आपके handset को within 5 minute unlock किया जाए वो भी video call के माध आपका काम नहीं होगा उस case में हमारे team आपकी बहुत help करती है तब ही आपका handset unlock होता है तो चलिए दोस्तों join करके देख लीजेगा फिर मिलेंगे ने वीडियो में एक नए trick के साथ